Hello everyone, welcome to my channel NK education. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। स्कूलों में दस हज़ार छः सौ चौरासी बाल्यावस्था की देखभाल व शिक्षा यानी कि हम कह सकते हैं एजुकेटर की वैकेंसी निकली हुई है। इसमें क्या एज क्राइटेरिया होगा, कब से ये फॉर्म निकलेंगे, किस प्रदेश से यह न्यूज़ है, इन सबको हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं कि यह वैकेंसी कहाँ से आई हुई है। तो ये वैकेंसी है उत्तर प्रदेश से, जिसमें यहाँ पर आप देख पाएंगे, इसका हम आपको ऑफिशियल जो लेटर जारी हुआ है वो भी दिखा देंगे। ये यहाँ पर देखें आप, यूपी के दस हज़ार छः सौ चौरासी आंगनवाड़ी केंद्रों में रखे जाएंगे एजुकेटर, मिलेंगे दस हज़ार मानदेय, सभी ज़िलों में होगी भर्ती। तो यहाँ पर सभी ज़िलों में होनी है, पिछहत्तर के पिछहत्तर ज़िलों में। उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षा परिषद के स्कूलों में संचालित आंगनवाड़ी केंद्रों में ई सी सी ई एजुकेटर, यहाँ पर ये है कि भर्ती की जाएगी। इन एजुकेटरों को जो मानदेय दिया जाएगा वो होगा दस हज़ार तीन सौ तेरह रुपये प्रति माह। उनको उनकी जो संविदा अवधि होगी, यानी ये पैसे उनको हर महीने दिए जाएंगे, दस हज़ार तीन सौ तेरह ग्यारह महीने के, यानी बारह के नहीं, एक महीना इसमें रहेगा और संविदा पर होता है, उसमें एक महीना इंक्लूड नहीं होता है। यानी एडॉक पर जॉब जो होती है उनमें बारह माह नहीं ग्यारह माह का ही दिया जाता है। एजुकेटर के लिए आवश्यक योग्यता क्या है, वो स्नातक परीक्षा होगी यानी कि ग्रेजुएशन, और वो गृह विज्ञान में होनी चाहिए। मुख्य विषयों के साथ उसमें न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ उसने उत्तीर्ण किया हो, यानी कि आपका ग्रेजुएशन गृह विज्ञान में होना चाहिए और आपके पचास प्रतिशत अंक होने चाहिए। मानदेय में पीएफ और ईएसआई भी शामिल, और आरक्षित वर्ग को छूट मिलेगी पाँच प्रतिशत की। जो भी आरक्षित वर्ग में आते हैं उसको पाँच परसेंट की छूट मिलेगी। बेसिक शिक्षा परिषद के अधीन परिषदीय स्कूलों में संचालित किए जा रहे दस हज़ार छः सौ चौरासी को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्रों में ई सी सी यानी बाल्यावस्था की देखभाल व शिक्षा यानी एजुकेटर रखे जाएंगे। संविदा पर रखे जाने वाले इन एजुकेटर्स को दस हज़ार तीन सौ तेरह रुपये दिए जाएंगे। ये परिषदीय स्कूल जो होते हैं बेसिक के, जहाँ पर सिक्स टू एट क्लासेस चलती हैं, और उन्हीं में ये आंगनवाड़ी केंद्र भी साइड में होते हैं, कहीं पर होते हैं, कहीं पर यानी सभी विद्यालयों में नहीं होते हैं, इसीलिए को-लोकेटेड बोला गया। को-लोकेटेड का मतलब है जहाँ पर विद्यालयों में आंगनवाड़ी केंद्र पहले से ही बने हुए हैं, पहले उनमें ही यह भर्ती की जाएगी। आउटसोर्सिंग के माध्यम से होने वाली इस भर्ती की संविदा अवधि ग्यारह माह होगी, वो हमने आपको बता ही दिया। और स्कूलों में एजुकेटर की हो ही गई है आपका एज क्राइटेरिया और देख लेते हैं। जो क्वालिफिकेशन थी वो तो आपको बता ही दिया है। रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से आपका गृह विज्ञान में ग्रेजुएशन होना चाहिए पचास प्रतिशत के साथ, आरक्षित वर्ग को छूट मिलेगी। अब बात कर लेते हैं आयु की। तो आवेदनकर्ता की आयु एक जुलाई 2024 को 40 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। एजुकेटर के दायित्व भी तय किए गए हैं। इसके तहत इन्हें तीन से छः वर्ष के बच्चों को औपचारिक शिक्षा के लिए तैयार करना होगा। यानी अगर आप 40 वर्ष तक के हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। पद का नाम क्या होगा, एक बार इसे और देख लें, समझ लें। ई सी सी ई एजुकेटर आंगनवाड़ी केंद्र, ये इस पद का नाम है। पदों की संख्या है दस हज़ार छः सौ चौरासी। नियुक्ति स्थान है उत्तर प्रदेश के सभी पिछहत्तर जिलों में को लोकेटेड आंगनवाड़ी केंद्रों पर। नियुक्ति का प्रकार आउटसोर्सिंग के माध्यम यानी संविदा से है। संविदा की अवधि तय की गई है ग्यारह माह, मोस्टली ग्यारह माह ही होती है। और मानदेय जो दिया जाएगा वो होगा दस हज़ार तीन सौ तेरह प्रति माह। शैक्षिक योग्यता देख लीजिए, जिसमें NTT भी है, बीए विद होम साइंस पचास प्रतिशत के साथ, ओबीसी एससी एसटी को छूट है पाँच परसेंट की, और NTT nursery teacher training अथवा ये होना चाहिए, यानी अथवा लगा हुआ है, या तो आप ये क्राइटेरिया पूरा कर रहे हैं या फिर ये क्राइटेरिया पूरा कर रहे हैं। विशेष ये है कि बीए होम साइंस या NTT में से किसी एक डिग्री बीएड या डीएलएड मान्य नहीं है, यानी कि अगर आप बीएड या डीएलएड वाले कहने लगें तो उनको नहीं लिया जाएगा। और बीए होम साइंस अगर आप हैं या NTT हैं, इन दोनों डिग्रियों में से जो भी डिग्री आपके पास है तो आप एलिजिबल हैं। अधिकतम आयु आपकी एक जुलाई 2024 तक यानी 40 वर्ष हो। एक जुलाई के बाद अगर आप 41 के भी हो रहे हैं तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। आगे और देख लेते हैं कोई इम्पोर्टेंट है, ये है वो ऑफिशियल लेटर जो कि जारी हुआ है। और अब इसमें मेन बात क्या है, आपको ये अपने डिस्ट्रिक्ट में पता करना है, क्योंकि जो लेटर जारी हुआ है वो तो पूरे उत्तर प्रदेश के लिए जारी हुआ है। अगर जहाँ जहाँ को लोकेटेड आंगनबाड़ी हैं वहाँ पर अब आपको देखना होगा कि आपके डिस्ट्रिक्ट में ये वैकेंसी कब से दिखाई जा रही है, तो अपने नियरेस्ट आप पता कर लें, क्योंकि ये वैकेंसी निकली हुई है, विलंब ना करें। जैसे ही आपको वीडियो मिले उसी समय आप अपने जो नियरेस्ट आपका विद्यालय हो वहाँ जाकर आप इसका पता कर सकते हैं। और ये जो पीडीएफ है इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, किस तरीके से जो सामान्य निर्देश हैं वो दिए गए हैं, चयन प्रक्रिया दी गई है जो जनपद स्तर पर होगी, कमेटी बनेगी यहाँ पर, और सेवा प्रदाता का इंटर अवरोही क्रम में किया जाएगा। मेरिट सूची हाई स्कूल और NTT संबंधी डिप्लोमा प्रतिशत के योग के औसत के आधार पर प्रत्येक जनपद मेरिट सूची अवरोही क्रम में तैयार होगी। आपकी जो सूची तैयार होगी वो अवरोही क्रम में होगी। विद्यालय चयन हेतु काउंसलिंग इस प्रकार तैयार मेरिट लिस्ट में क्रम संख्या एक पर अंकित अभ्यर्थी के सम्मुख जनपद के उस सभी चयनित विद्यालयों की सूची जिनमें तैनाती की जानी है, चयन हेतु प्रस्तावित किया जाएगा। और इसमें फिक्स डेट तो दी नहीं है, यहाँ पर दी हुई है। यहाँ पर देख लें आप, ये शासनादेश है, इस शासनादेश के तहत यह हो रहा है और आप पता ज़रूर कर लें। तीस सितंबर तक पूर्ण करने के आदेश दिए गए हैं, अभी समय बचा हुआ है। इससे पहले भी मैंने इसके रिगार्डिंग एक वीडियो बनाया था और मैंने कहा था कि आप इसमें नियरेस्ट जो भी स्कूल हैं और आप जो ये योग्यता रखते हैं तो आप ज़रूर पता कर लें। और अभी भी समय बचा हुआ है और इसलिए अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया है और करना चाहते हैं तो आप अपने नियरेस्ट स्कूल में जाकर जहाँ पर को लोकेटेड आंगनवाड़ी हो पता कर सकते हैं। और आप इस एजुकेटर आंगनवाड़ी केंद्र जो कि ईसीसी एजुकेटर का दस हज़ार छः सौ चौरासी पद निकले हुए हैं, उनको विद इन टाइम भर पाएंगे। ऐसे ही नेक्स्ट अपडेट के लिए बने रहिएगा। Thank you and thanks for watching.